नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज हम लोग पुनः इस वीडियो के माध्यम से दो महत्वपूर्ण विषय, दो महत्वपूर्ण तथ्य पे चर्चा करने के लिए उपस्थित हैं। इसका पहला तथ्य इस प्रकार से है कि सातवें चरण में शिक्षक बहाली के लिए नोटिफिकेशन कब तक आने की संभावनाएँ हैं। उसके बाद दूसरे तथ्य पे हम लोग चर्चा करेंगे और वह तथ्य इस प्रकार से होगा कि नव सीटेट अभ्यर्थियों के लिए इसमें मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, यानी कि सातवें चरण की शिक्षक बहाली में, जिसमें सवा दो लाख से अधिक शिक्षकों की बहाली होगी, तो उसमें वह मौका प्राप्त कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो नव सीटेट में बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो अभी सेकेंड ईयर में हैं, कहीं से डीएलएड या तो बीएड कर रहे हैं तो वह सेकेंड ईयर में है, लेकिन सीबीएसई के द्वारा ऐसी आज़ादी दी गई, ऐसा छूट दिया गया कि जो सेकेंड ईयर में हैं वह भी सीटेट में एपियर हो सकते हैं और एपियर हुए भी उनका आंसर की की सहायता से जो 14 फरवरी को आया था उसकी सहायता से उन्होंने प्रश्नों का मिलान किया और वह क्वालिफाई कर रहे हैं, अच्छे अंकों से क्वालिफाई कर रहे हैं। तो वैसे अभ्यर्थियों की चर्चा करेंगे कि क्या वह समय पे शामिल हो पाएंगे, क्या उन्हें समय पे ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा। तो लगभग वैसे अभ्यर्थियों के लिए तीन से चार महीने तक अभी उसको वेट करना होगा ट्रेनिंग का, डीएलएड या तो बीएड ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट प्राप्त करने के लिए। हम आपको सातवें चरण शिक्षक बहाली प्रक्रिया से संबंधित एक चौदह सेकेंड का वीडियो है जिसमें शिक्षा मंत्री ने स्पष्ट रूप से इस बात को इंगित किया है कि
अच्छा, कब शिक्षक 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 नए शिक्षकों की बहाली कब तक हो रही है मंत्री जी?
भैया आप सब सब हो रहा है, आप लोग जान रहे हैं, सब हो रहा है।
कब तक खुशखबरी मिल जाएगी?
अब न्यायावली न्यायावली आने वाली है, कैबिनेट में जाने वाली है।
तो इस वीडियो के माध्यम से आप स्पष्ट रूप से समझ गए होंगे कि सातवें चरण की शिक्षक बहाली से संबंधित जो नोटिफिकेशन आएगा उसमें डिले होगा। शिक्षा मंत्री के द्वारा कहा जा रहा है कि सबसे पहले नियमावली आएगी, नियमावली आने के बाद कैबिनेट में जाएगी, वहाँ से पास होकर के पुनः सर्वविदित होगा और उस नियमावली में किस प्रकार से नियम बनाए जाएंगे वो तो बाद वाली देखने वाली बात होगी। उसके बाद जब नियमावली बन जाएगी हम लोग देख लेंगे, शिक्षा विभाग इसके लिए तैयार हो जाएंगे कि सातवें चरण की शिक्षक बहाली का नोटिफिकेशन अब दिया जाना चाहिए, तब नोटिफिकेशन आएगा। आप याद कीजिए कि 2019 से ही सातवें चरण के लिए शिक्षक बहाली के लिए मुद्दा उठाया जा रहा है अभ्यर्थियों के द्वारा कि जल्द से जल्द इसका नोटिफिकेशन दिया जाए। तो उस समय पुराने नियमावली के तहत ही शिक्षक बहाली की प्रक्रिया होनी थी, लेकिन समय बीतती गई। समय बीतने के बाद अब उस नियमावली को कैंसिल किया जा रहा है, नए नियमावली को लाया जाएगा। फिर उसके बाद सातवें चरण के लिए जो सवा दो लाख से अधिक शिक्षकों की बहाली होगी उसके लिए नोटिफिकेशन आएगा। इसमें तीनों प्रकार के शिक्षक हैं, प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक हैं, उसके बाद माध्यमिक विद्यालय के और उच्च माध्यमिक विद्यालय के भी शिक्षक होंगे। तो जब 2019 से इसकी चर्चा हो रही थी कि नोटिफिकेशन लानी चाहिए, तो उस समय वैसे कैंडिडेट थे जो फिलहाल 2022 में सीटेट क्वालिफाई किए हैं, वह कैंडिडेट उसमें शामिल नहीं था। उनका सोच था कि कुछ डिले किया जाए जो कि हम लोग भी इसमें शामिल हो जाएं। बीच में यह भी मांग उठी थी कि बीटेट की परीक्षा ली जाए, उसके बाद सातवें चरण की बहाली प्रक्रिया को शुरू की जाए। बीटेट की परीक्षा के लिए स्पष्ट रूप से आप समझ ही गए हैं कि उसके लिए विभाग की ओर से कही गई कि अभी फ़िलहाल इसकी कोई हम लोग विचार नहीं कर रहे हैं बीटेट लेने के लिए, भविष्य में यदि ऐसा कुछ होगा तो हम लोग सोचेंगे। तो वह तो टल गया, लेकिन डिले होते होते सीटेट जो नए सीटेट अभ्यर्थी हैं उन्होंने भी क्वालिफाई किया। तो अब यहाँ से हम लोग इस बात को समझें कि अब दो खेमा, उस समय भी एक खेमा वह था जो बीटेट 2011 और 2017 में हुआ था, दो बार बीटेट हुआ, तो उसमें से कुछ कैंडिडेट, यानी कि कुछ क्या बहुत सारे कैंडिडेट शिक्षक बन चुके हैं, लेकिन बहुत सारे कैंडिडेट उसमें भी 2011 और 2017 बीटेट में भी वो सफल रहे थे। इसके बाद सीटेट की भी परीक्षा हुई बीच में 2011 से 2021 तक, तो उस वह कैंडिडेट, वह अभ्यर्थी भी छठे चरण की शिक्षक बहाली प्रक्रिया में बहुत सारे कैंडिडेट सफल हो चुके हैं, उसमें भी बहुत सारे कैंडिडेट बच भी गए थे। उसके बाद वह बचे हुए कैंडिडेट, बीटेट के कैंडिडेट और सीटेट के कैंडिडेट, दोनों कैंडिडेटों के द्वारा, यानी कि दोनों प्रकार के कैंडिडेटों के द्वारा जल्द से जल्द मांग की जा रही थी, धरना प्रदर्शन भी किया जा रहा था कि जल्द से जल्द सातवें चरण को प्रारंभ किया जाए। उसके बाद जो सीटेट या तो बीटेट क्वालिफाई नहीं थे, उनकी सोच थी कि कुछ दिन और यदि सातवें चरण की बहाली प्रक्रिया को डिले किया जाए तो हम लोग भी उसमें शामिल हो जाएंगे। और ऐसा ही हुआ, सरकार ने उन लोगों की बात सुनी। सरकार के पास भी, यानी शिक्षा विभाग के पास भी कुछ परेशानी हुई और उन्होंने इस बात को मिला करके चला कि सभी अभ्यर्थियों को इसमें शामिल होना अति आवश्यक है। कुछ जो कैंडिडेट सीटेट और बीटेट पास कम की संख्या बताई जा रही थी, इसके बाद सीटेट करने के बाद जो नए सीटेट किए करेंगे तो उसमें कैंडिडेट की संख्या बढ़ जाएगी, सभी मिला करके उस प्रकार से सवा दो लाख की जो वैकेंसी है उसमें सभी फुलफिल हो जाएंगे।
तो यह दो खेमा बट करके है अभी भी, इसको थोड़ा सा हम लोग सावधानी से समझने का प्रयास करते हैं। प्रथम खेमा में बीटेट और सीटेट जो 2011 तथा 2017 में बीटेट किए हुए थे, वहाँ पे वह सफल नहीं हो पाए थे शिक्षक बनने में। उसके बाद सीटेट 2011 से 2021 तक में कुछ कैंडिडेट का चयन हुआ, लेकिन कुछ बच भी गए, सभी सफल नहीं हो पाए। तो यह प्रथम खेमा, और यह खेमा अभी भी सोच रहा है, यह ग्रुप अभी भी सोच रहा है कि जल्द से जल्द नोटिफिकेशन आनी चाहिए सातवें चरण के लिए। लेकिन जो नव सीटेट क्वालिफाई हैं, जिसका डीएलएड या तो बीएड किया हुआ है, उसका सर्टिफिकेट उसके पास अवेलेबल है, तो वह भी सोच रहा है, इस खेमा में वह भी जाना चाहता है कि जल्द से जल्द नोटिफिकेशन आनी चाहिए। लेकिन जिनका रिज़ल्ट अभी तक नहीं आ पाया है, कुछ समय लगेगा दो से चार महीने आने में, तो वह सोच रहा है, उसकी मंशा इस प्रकार से है कि कुछ समय लगे तो अच्छी बात होगी। तो दोनों मिलाकर के कहने का अर्थ हो गया कि एक खेमा अभी भी प्रयासरत है कि जल्द से जल्द सातवें चरण के लिए नोटिफिकेशन आए, लेकिन उसके पहले जो 2023 के लिए शिक्षक नियोजन नियमावली है वह जल्द से जल्द ब्रॉडकास्ट हो जाए, सभी लोग उससे जान करके अवगत हो जाए कि नई नियमावली में किस प्रकार से लेने का प्रोसेस होगा, क्या-क्या उसमें क्राइटेरिया का पालन करना होगा, किस प्रकार से मेधा सूची बनाई जाएगी, उस पर सारी चीज़ें इंगित होगी। और उसको जब सभी लोगों के पास अवेलेबल हो जाएगा, जानकारी मिल जाएगी, तो फिर नोटिफिकेशन की बात होगी। तो इस आधार पे सातवां चरण का जो नोटिफिकेशन है, एक अनुमान लगाया जा रहा है ऐसा कि तीन से चार महीना लगेगा, और तीन से चार महीना लगेगा तो उस समय जो नव सीटेट है, जो सेकेंड ईयर में अभी है, उसका भी रिजल्ट आ जाएगा। तो मेरा कहने का अर्थ हो गया कि सातवें चरण का नोटिफिकेशन अभी आने में डिले होगा। सबसे पहले सातवें चरण के लिए जो एक नई नियमावली बनाई जाएगी उसका इंतज़ार करना होगा, और उसके इंतज़ार के बाद फिर नोटिफिकेशन का इंतज़ार करना होगा। उसके बाद नव सीटेट शामिल हो पाएगा या नहीं, हम लोगों ने यह प्रश्न बनाया था शुरू में, तो निश्चित रूप से नव सीटेट शामिल हो पाएगा, जिनका अभी तक ट्रेनिंग का जो फाइनल मार्कशीट है, ट्रेनिंग का जो फाइनल रिजल्ट है, वह अभी तक नहीं आया है। दो से यानी कि तीन से चार महीने या तो फिर जो भी उसका टाइम है उतना टाइम में वह लोग उसमें शामिल हो जाएगा सातवें चरण की बहाली प्रक्रिया में।
तो निश्चित रूप से हम लोग इस वीडियो के माध्यम से इसी बात को समझने के लिए उपस्थित थे कि सातवें चरण का नोटिफिकेशन कब तक, इसमें डिले होने की संभावनाएं जताई जा रही है। जैसा कि आप शिक्षा मंत्री का शुरू में ही चौदह सेकेंड का जो वीडियो था उसको देखें, उस पर आप एनालिसिस कीजिए और लोगों को बताने का प्रयास कीजिए कमेंट के माध्यम से कि कितना समय लग सकता है और कब इसकी संभावनाएं जल्द से जल्द जताई जाए कि आ सकती है, क्योंकि 2019 से ही इसके लिए विशेष रूप से अभ्यर्थियों का मंथन चल रहा है, अभ्यर्थियों की डिमांड हो रही है, धरना प्रदर्शन भी किया गया, लेकिन वहाँ से यहाँ तक देखा जाए 2023 हो चुका है, तीन साल गुजर चुका और अभी भी फाइनली इसमें कहना मुश्किल पड़ रहा है कि कब इसका नोटिफिकेशन आएगा और नोटिफिकेशन के पहले 2023 के लिए जो शिक्षक नियोजन नियमावली होगी वह कब आएगी। बस आज के वीडियो में हम लोग इतनी ही चर्चा करने के लिए उपस्थित हैं। Thanks for watching, good bye.